हेलो फ्रेंज एकबर फिर से सागत है कविता पनारसी किचन में आज हम बनाएंगे इस्टीट इस्टाइल एक चौमिन और इसको हम बना करके बहुत ही कम समान से तैयार करेंगे तो अज़ी रेस्पी इस्टाट करते हैं यह देखिए फ्रेंज हमने गैस पर कढ़ाई रख दिया है और उसमें हम पानी डालेंगे दो गिलास के करीब और पानी जब अच्छे से गर्म हो जाएगा फिर इसके बाद यह हमने चौमिन ले लिया है हमने छोटे पांच रुपे वाले पैकेट लिया है और उसको डाल करके पकाएंगे चौमिन को और इसको हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे ताकि चौमिन अच्छे से उबल जाए और इसको हम चेक भी कर लेंगे कि चौमिन पका है कि नहीं और हमको ज्यादा नहीं पकाना है देखिए हमने चौमिन को प्लेट में निकाल लिया है थाली में फिर इसके बाद हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे दूसरी कढ़ाई और उसमें हम दो चमस तेल डालेंगे जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा फिर इसके बाद हम इसमें तीन पीस हमने अंडा लिया था अंडा तोड़ करके इसको हम भूनेंगे अंडा को इसी तरह से हमको भून के भून लेना है देखिए इस तरीके से हम अंडे को इस तरीके से भून करके प्लेट में निकाल लेंगे इसको भी और फिर हम कढ़ाई रखती हैं फिर हम गैस पर और उसमें हम अधरक मिर्च डाले हैं हमने दो पीस मिर्च लिया था और दो प्याज यह सब डाल करके हम भूनेंगे जब हलका प्राउन होने लगेगा फिर इसके बाद हम डालेंगे टमाटर इसको भी भून लेंगे चला लेंगे अच्छे तरीके से और यह सिम्ला मेर्च फिर पल्टे की मदद से हम चलाएंगे और यह हमने थोड़ा से मटर भी डाल दिये हैं उसी के साथ फिर हम इसको दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे स्वात के अनुसार नमक हाफ टीजपून हल्दी है यह हमने चौमिन मसाला लिया है एक पैकिड इसको भी हम डाल देंगे और यह है चिली सॉस फिर इसके बाद हम सोया सॉस डाले हैं वन टीजपून और विनेगर यह भी डाल दिये वन टीजपून और यह है टमाटर सॉस य स्वात के हमने जितने समान डाले है मसाला अच्छे तरीके से मिल जाए और फिर इसके बाद हम चौमिन जो रखे थे ना उसी को हम डाल करके इसको भी मिला लेंगे थल के हाथ से हमको मिलाना है ताकि चौमिन तूटे नहीं इस तरीके से पराबर से हमको मिला लेना है फ्रेंस आप जब इस तरीके से चौमिन बनाएंगे न अंडे वाली तो बहुत ही टेस्टी इसका स्वाद होता है यह देखिए हमने इसी तरीके से मिला कर तयार कर लिया है और उपर से हमने जो अंडे रखे थे बून करके उसको भी डाल करके पल्टे के मदद से चला लेंगे यह देखिए एकदम मार्केट जैसे चौमिन हमने अंडे वाली तयार कर लिये हैं बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिश तरीके से बच्चों से लेकर बड़े तक सभी को पसंद आने माली एक चौमिन की रेस्पी मेरी तयार हो चुक हमने चौमिन बहुत ही टेस्टी तरीके से तयार किया है आप इसे सॉस के साथ या टमाटर सॉस या चिली सॉस के साथ दोनों के साथ सर्व कर सकते हैं ऐसे ही वीडियो देखने के लिए लाइक, सेर, सब्सक्राइब जरू करिएगा आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगले व पुर वाचिन झाल झाल